असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स आज हम क्लास 11 के लेक्शर 4 पे हैं चप्टर हमारे जो चल रहा है डाइट इस इंटर्ल ट्रेट तो हमने कहा थोड़ा सा रेकाप्सुलेट करते हैं इंटर्ल ट्रेट हमने कहा वो ट्रेट जो विदिन दा domestic territory of the country हो जाता है जिसको मिंट्र ट्रेट की नाम से जाते हैं यानि जब बाइंड इंड सेलिंग आफ गूरेसें सर्व इदिन दा कंट्री होता है That's not beyond the boundaries of the country बलकि विदिन दा बौन्रीज अफ दी कट्रेड होगा बाइंड इंड स्ट्रेड को गाटसकाब इंटर那么 अबHave इस इंडेर को बढ़ा देने के लिए कidente कुछ आसेशेंस बनाए गें prevent की तरफ से जुनको यह जिम्मदार ही दी अrada कि आपको इंट्र ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए इसमें जो इशो ख़ा solve करने के लिए उनको दूर और जो issue से उनको दूर करने के लिए या to promote the interest of the traders traders को traders का interest बचाने के लिए ये दो associations बनाएगे ताकि हम interim trade को बढ़ावादे सके country में ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम यहाँ से output निकाल सके तो इसमें जो दो important जो associations बनाएगे वो इसमें ये हैं एक है Federation of Indian Chamber of Commerce and second Confederation of Indian Chamber Indian Industry that is CII ये दो associations ऐसे बनाएगे जो government की government ने establish किये लेकिन का मुदा और मकसिद ये ही है कि ये protect करें interest of traders जो insider traders होते हैं, internal traders जो है चाहिए wholesalers है, retailers है, manufacturers है उनका interest बचाने के लिए, उनको बढ़ावा देने के लिए ये दो associations बनाएगे तो इनका जो role है, वो यही है to protect the interest of the traders or to promote, simply to promote and improve the internal trade structure in the country तो आज हम पढ़ने जा रहे है, role of Indian Chamber of Commerce and Industry in promotion of internal trade internal trade को बढ़ावा देने के लिए, Indian Chamber of Commerce and Industry का क्या role है ये एक association है, एक department में जो government of India ने सेट किया है सबसे पहले, इसकी जो हम देखते हैं, इनकी services क्या क्या है ये क्या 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 काम करते हैं, सबसे पहले transportation का का काम करते हैं transportation का का मालब ये हैं, ये आपको help करते हैं goods carry करने में from one state to another state या, from one district to another district जो आपको goods carry करने पड़ते हैं from one place to another उस चीज़ में ये मालब करते हैं, कैसे? सबसे पहले आपको ये vehicle registration की facility प्रोवाइड करते हैं जो किसी फर्म की जो vehicle होगी, उसको registration की facility प्रोवाइड करते हैं और इसके साथ-साथ ये construction of highways कराते हैं with the collaboration with the government, government के साथ ये highways बनाता है highways बनाने में मदद करते हैं associations, जैसे इसमें एक example है corridor बनाया गया है, जो इस वज़े से, इस Indian Chamber of Commerce की वज़े से बनाया गया है जब उन्हें इनर जनल मीटिंग की है, उन्होंने उसमें ये चीज़ बनाया की बताया कि हमें highway बनाना जूरी है, तो उस वज़े से फिर highway बनाया गी तो इसके साथ साथ तो यह हां पर यह दू चीज़ बाते हाओगी, एक तो registration of vehicles का का काम करते है और इसके साथ साथ highways बनाने में भी यह मदद करते हैं ताकि good smoothly transfer हो सके, from one place to another place second, जो labor loss में उन्हें उन्हें बहुत हद तक easiness लाई, गॉर्मेंट का approach बहुत सक्त है labor loss, labor loss के related, labor labor को बचाने के लिए उनको बहुत strict labor loss बनाए लेकिन ये labor loss, strict labor loss एक factory owner के लिए, एक manufacturer के लिए बहुत ही दिक्कत कर सामना करना पड़ते है ये उनके लिए बहुत ही मुश्किल बात है, strict labor loss, अब इस labor loss में थोड़ी सी easiness लाने के लिए, यही इन्हें चेपर अफ काम और जो है, गॉर्मेंटर इंडिया के साथ बात करती है, और थोड़ी सी उनमें relaxation लाते हैं, ताकि एक manufacturer को या एक retailer को आसानी से labor मिल सके, ताकि वो अच्छे से trade कर सके, ताकि वो अच्छे से अपनी factory में जो काम काज है, या अपनी दुकान में होड़ सेलिंग का जो distribution का कावा के रहा है, उसमें उसके बंदे available होगे, इस चीज़ को निमनने के लिए जो hardships फेस करने पड़ते थे अभी इंडिल ट्रेडर्स को labor के हवाले से, उन लेबर लाज्स में थोड़ी सी relaxation लेके आए, इसी इन्टे अपर आफ कामर्स के वाज़े से, इस तरह से इन्टर लेबरर्स को आसानी हो गई, और इस तरह से अभी इन्टर ट्रेड करने में आसानी हो गई, लेकिन ये तब ही मुम्किन हुआ जब इन्टे अपर आफ काम आए, यानि कि तब जाके ट्रेड भी नहीं हो पाएगा, सो लेबर होना एक किसी भी बिसनस फर्म के लिए बहुती ही इंपॉर्टन है, और इस लेबर को कैसे एक्वायर करें, एट लावर रीट्स पे, या एट लो लेबर लाज्स जो स्ट्रिक्ट लेबर लाज्स से पहले है, टेक्स एक्साइज जूटी होता है, जो इंपॉर्टन एक्सपूर्ट पे जो टेक्स लगाया जाता है, आप जो एक टेक्स है ना, ये एक इंपॉर्टन सोर्स अफ रेवन्यू बनता है सेंट्रल गोर्वर्मन के लिए, जिससे वही पैसा फिर वो कल लोगों की फला हो वहबूदी के लिए खर्चाता है, टिकी बट एड़ सीम टाइम जो एक टेक्स इंपॉस करते है ना, जिस मैनेफेक्टर को ये जिस ट्रेडर को ये टेक्स इंपॉस किया जाता है, वो उसके लिए बड़न बन जाता है, वो उसके लिए खर्चा बन जाता है, वही खर्चा चार्ज करेगा अपना प्राफिर मार्जिन भी एड़ करेगा तो अल्टिमेटली जो एक्साइज जूटी का जो कोई भी टेक्स जो है उसका अल्टिमेट बड़न एक कस्टमर पर ही आ जाता है विद रिजल्ट जितना एक प्रोड़न का कॉस्ट बढ़ता जाएगा उसको मार गवर्मेट के साथ और इन में इन टेक्स में छूट लेके आते हैं यह बहुत हद तक एक्साइज जूटी में छूट लेके आते हैं जिससे मार्केटर को कल अपना प्रोड़न बेश पाना आसान हो जाता है तो यहां पे इनका रोल जो है बहुत ही इंपोर्टन ये है कि यह इस तरह से भी मादब करते हैं जो आपको गूर्स पे टेक्स लगाया जाता है गौर्मन की तरफ से उन टेक्स में रियायत देने की दिलाने के लिए आपको जो है छेपर आफ़ कॉमर्स जो है यह आपको हल्प करती है इस ट्रेडर के लिए इसके लावा sound infrastructure बनाने में भी आपको इमाद करता है ट्रेड करते हो जब तक आपके पास अच्छे सड़कें नहीं होगे जब तक आपका railway system अच्छा strong नहीं होगा तब जाके आप अपना product भी या इस तरह जब आपके पास electricity की supply अच्छे खासी available नहीं होगी तब जाके आप अपना manufacture unit भी नहीं डाल सकोगे तब जाके आप goods एक जिएक से दुशे जिए ले नहीं सकते हो जब तक आपके पास sound transportation facility नहीं होगे अच्छे खासे highways होगे तो ये सब चीज़े बहुत ही जुरूरी होता है किसी trade को बढ़ावा देने के लिए अब ये चीज़े कैसे आजाती है जो Indian Chamber of Commerce है या जो Confirmation of Indian Industry है ये collaboration के साथ government of India के साथ heavy investment projects को लेते हैं ये अपना पैसा investor करके government को support करते हैं वो infrastructure facilities develop कराने में और इस तरह से आम लोगों को आम traders को अच्छे खासे साथ के मिलती हैं और अच्छे खासे railway system बन जाता है जिससे वो एक जग़े से दुर जग़े आच्छे आसानी से चीज़ें लेके जाते हैं या इसके लाव ये dams बनाने में मद करते हैं जिसे इलेक्रिक्रिकल प्रेडियूस करके manufacture या फैक्टरी ओनर को जिसको जुरत पड़ती है कल वो इस इलेक्रिक्रिक का फाइदा उठाकर प्रोड़क्ट बना सकेगा तो इस तरह से और एक चीज़ जो है marketing agro products and related issues जो भी agriculture products है agriculture products को इस इन्होंने यहां तक help किया कि उनकी product की selling में भी उन्होंने हिसा लिया जो इन्टेंट जेमर आफ कामर्स है उन्हें यह जिम्दार भी लिए है कि इन्हें जो agriculture products है उसको हम marketing में भी मादल करेंगे उनको sell करने में भी वो बहुत सरे बहुत सरे एक्दामातों उठाते इस जैसे management का काम करते हैं warehouse facilities रखते है या испके ऐसके राभा transportation facility रखते हैं इस च्सूर्भ bliver प्रेशार्य कमार्स इस तरह से जो ऑंगणर्चल प्रडीूसर्स होते हैं farmers होते हैं उनको help आ जाती है इन चेंबर आफ कामर्स की बदालत से और वो अपना प्रोड़क्ट आहसानी से बेच पाते हैं और उनको अच्छा खासा पैसा वो कमाते हैं और इस के साथ साथ जो भी अग्रिकर्चर प्रोड़क्शन में अग्रिकर्चर प्रोड़क्शन में हैं गौर्वर्मन के साथ और लास्ट इन इपार्टमेंट डट सब्सक्राइब और इंपॉर्टन जो है तो प्रटेक्ट इंटरस्ट आप दे कंजुमर्स कंजुमर्स का इंटरस्ट बचाने के लिए क्या करते हैं इन बहुत सरे लाउज बनाए ताकि जो कस्टमर है वो किसी बी एंगल से उसको दोका नहीं मिल नहीं खाना चाहिए उन्हें कुछ मेजरिंग वेस बनाए तरह सरे मेजरिंग आप लास्ट बनाए कि कौँ सा चीज आप कैसे तोड़ सकते हैं उसके लिए कौँ से एक्युमंट आप इस्तिमाल कर सकते हैं तोलने के लिए और आप कैसे अपना प्रोडिक्ट पेच्छाने के लिए आपको को सा ब्रैंड खरीदना है वो एड़ीजमेंट के जरे से लोगों को आवियर कराते हैं जैसे आप देखते हो जागो ग्रहाग जागो की एड़ीजमेंट आती है टीवी पे उसका बज़ा क्या होता है उसको को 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 देता है वो इनिन चेमर अफ कामवर्स ही देता है ताकि लोग आवियर हो सके आम लोग आवियर हो सके जो भी माल प्रैक्टिस जो ट्रेडर्स अपनाते हैं अपनी सेल्स को बढ़ाने के लिए मुनाफ़ा कमाने के लिए जो भी वो फालिस एडिटीजमेंट का काम करते उन सब चिज़ों से बचने के लिए इनने चेपार काम वर जो है इनने ये भी जिम्धारी उठाए कि हम कैसे आम लोगों को आम कस्टमर्स को भी बचा सके और इसके साथ-साथ जो इन्टल ट्रेडर्स है उनका ब्रैंड नेम प्रोटेक्टर करने के लिए उन्हें लाज़ बनाए ताकि बाकी दूसरी फर्म जो है उस ब्रैंड नेम को कापी ना कर पाए और अपना वो जो फर्म है अपना ब्रैंड नेम पर करार रख पाए इस तरह से ही इनका रोल जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है टूम्रू ने टूम्र इंक्रीज दा रोल अफ इंटरल ट्रेड यह जो इंडेंट चे इंपर अफ़कान्वार्स है यह जो फेडरेशन है इनका बहुती अच्छा खासा रोल है that's alpha today hope you understood